बॉलिवूट सेलिब्रेटीज, क्रिकेटर्स और टीबी स्टार्स इनकी शादी को लेके बहुत चर्चे हुए इतने हुए कि अपनी शादी उनके जैसा कैसे करें? इसके खुआप देखते हैं इंडिया के big fat weddings में ऐसे 3 issues और उनके solutions मुझे आपके साथ discuss करना ज़रूरी लगता है आज इंडिया में एक average शादी पर हम 20 से 25 लाग खर्च कर देता है इसको contextualize करूँ तो आज इंडिया के tier 1 या tier 2 city में एक आम आदमी की average salary 3 से 60 दिन लाग रुपे है इसका मतलब लोग अपनी 10 साल की earnings 3 से 4 दिन के event पर उड़ा देते हैं एक middle class आदमी अपने शादी के खर्चों को पूरा करने के लिए loan लेता है कोई credit history या stable income ना होने के कारण कुछ families को इन loans का benefit नहीं मिल पाता ऐसे situations में innocent parents turned themselves to the unlicensed and unregulated moneylenders ऐसे बड़े mafia अपने हिसाब से interest मांगते हैं और पैसा टाइम पे ना देने पर ये अपने parents को exploit करते हैं families in the interior parts of India have lost their lands and parents are harassed to a point where they are compelled to leave the village tier 1 cities में 20 से 30 की उमर में 20 पसेंट लोग ऐसे भी है जो अपने marriage के लिए loan लेते हैं loan तक तो ठीक है but youngsters in this age also fall trapped to the digital moneylenders ऐसे fraud digital labs, recovery agents के तुरू आपके documents, photos और contact details leak करके आपको harass कर सकते हैं ऐसे बहुत से कैसे cities में और well educated लोगों के साथ हमें होते वे दिखते हैं हाँ इसका solution भी है ऐसे loan से बचने के लिए हमें unwanted खर्चे और अपने budget को काबू में रखना सीखना चीए इसके लिए शादी के पहले हर section को एक limit set कर देना चीए हर section को एक percentage lot कर देने पे हम उसे efficiently track कर सकते हैं इस chart का एक screenshot तो बनता है ये chart आपको track करने में help करेगा कि आपके खर्चे होका रहे है second issue है dowry system दिल्ली में 26 साल की सुनिता जो की एक teacher है उसकी शादी 28 साल के रमेश के साथ होती है सुनिता के माता पिता ने 15 से 20 लाग काफी जुगाड करके अपने बेटी के शादी के लिए जमा किये इन पैसों से उन्होंने fridge, furniture, jewelry और इसे काफी चीज़े अपने बेटी को दे दिये अब तक तो आपको मालूम पढ़ी गया होगा कि ये क्यू दिये एक point आया जब उन्होंने अपने सारे savings और bank से लिए होए loan को exhaust कर दिया शादी के 5 साल बाद भी सुनिता के family का financial burden कम नहीं हुआ शरण तो इस बात की है कि आज भी 90% families में dowry system existing है बलकि बहुत सारे families खुद को progressive दिखाने के चलते dowry को gift के नाम पे frame करते 1960 से लेकर 2023 तक dowry system पर रोकनी लगा पाए हम इससे बचने के लिए एक ही solution है हमें personal level of action लेना होगा अगर आपकी बेटी, बहन या कोई दोस्त शादी के बाद consistently पैसा मांग रही है तो beware, because this can be a harassment related to dowry अगर आपके आजवाजू में ऐसे cases दिखते हैं तो spread the word, क्योंकि समाज तो यही चाहेगा कि हम चुप रहे और बड़ों के सुने but we as youth need to realize and take action थर्ड पॉइंट है food wastage तो हर शादी में on an average 40% food waste चले जाता है और वो भी हमारे देश में जहांपर global hunger index 107 countries में से 94th rank पर है apart from food, हमारे wedding के decoration में बहुत जादा plastic use होता है data कहता है कि एक single wedding में 100 kg से जादा waste ही कटा होता है हमें तो लगता है कि शादी सिर्फ एक बार होती है पर अपने भारत के population का average age आज 29 years है और पूरे country में कितने ही शादी होती होंगी 2000, 20,000, 20,000, 20,000, पूरे 1 करोड होती है भाई So just take a minute and imagine the food waste we do every year इसका भी solution है आज बहुत सारे wedding planners eco-friendly solution provide करते है Search for them आपके शादी में 1000-2000 लोगों को बुला कर एक शक्ती प्रवजन करने से अच्छा है कि optimum लोगों को बुला है ऐसे friends और relatives जो आपकी परवा करते हो इससे unwanted guests नहीं आते और food wastage भी कम हो जाता है I don't wish to take away India's world-renowned tradition It's extra vegans, grand year and bigger than life celebrations और मैं ये भी मानता हूँ कि wedding industry ने काफी caterers, makeup artists, decorators और planners को एक opportunity दी है बस मैं ये कहना चाहता हूँ कि it's high time that we take sustainable decisions Yes, it is once in a lifetime opportunity and we should enjoy it अगर आपको मेरा काम पसंद आयो तो follow करने मत भूलना This will motivate me to make more such videos and come up with great content शुक्रिया